आज सुसील मोधी को सरधांजली देंगे पीम मोधी साम 6 बजे पत्ना पहुचेंगे पहली बार बिजेपी ओफिस जाएंगे नमस्कार आप देखना शुरू कर दिया है कोशी नीज चले बरते हैं अभी की तजा खबरों की ओर परधान मंत्री नरेंद्र मोधी दस दिन के अंदर दूसरी बार आज बिहार आ रहे हैं लोकसभाद चुनाव की घोषना के बाद पीम मोधी का ये सात्मा दोरा है हलाकि इस बार उनका दोरा कुछ खास है पाली बार हो परदेश बिजेपी कारियाले पहुचेंगे पीम आज साम 6 बजे विशेश बिमान से पतना एरपोर्ट पहुचेंगे इसके बाद में बिजेपी मेता सुसील मोधी को सरभांद ली तेने उनके घर जाएंगे यहां से बे सीध्ये बिजेपी कारियाले जाएंगे जहां लोकसभाचुना को लेकर भात्ता के नेताओं को तिप्स देंगे इस बोके पर परदेश अध्यक्ष सा दिप्ति सियम समराज चोधी विजेशिना पतना साही पातली पूत्र सांसदे छेतर से बिजेपी परत्यासी, रविशंकर प्रसाद और राम कृष्न पाल यादव सहित तमाम नेता मुझूद रहेंगे पीम मोधी राजभवन में करेंगे रात्त्री विश्राम बिजेपी कारियाले के बाद पीम सिरे राजभवन पहुचेंगे रात्री विश्राम राध्भोन में ही करेंगे जानकारी के मुतावित बिहार के राध्भाल से भी मुलाकात करेंगे पीम मोधी के लिए हलका भोजन और जल्या की वोस्था की जा रही है बतादे कि प्रधाम मंतरी नरेंद्र मोधी ने बार माई धिन्रविवार की साम पतना में पहली बार रोड़ सो किया था रोड़ सो के बाद पीम मोधी ने राध्भोन में ही रात्री विश्राम किया था इसके बाद समवार की सुभ़ पीम नरेंद्र मोधी पतना साहिब गुरुद्वारा पहुचे थे इस खबर को लेकर आपका क्यारा है हमें कमेंट जरूर करें वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेर करना ना बुले बहुत बहुत धन्यवाद